हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारी वीडियो पर। तो आज हम आपको बताने जा रहे थे कि कढ़ी पत्ते। दोस्तों, कढ़ी पत्ते एक ऐसा पत्ते है जो पौष्टिक आहार से भरे रहते हैं और इसमें बहुत ही सुंदर और अच्छे स्वाद होते हैं। दोस्तों, हम लोग क्या करते हैं कि इन पत्तियों को बहुत ही अच्छे और बहुत ही सारे चीज़ों पर इस्तेमाल करते हैं। जैसे कि हम लोग इडली बनाते हो, डोसा बनाते हो, या आप ढोकला बनाते हो, या आप दाल का छोका लगाते हो तो आप इस तरीके से आप इन पत्तियों का इस्तेमाल करते हो, ना कि आप नीम के पत्तियाँ का इस्तेमाल करते हो, क्योंकि ये बहुत ही बेहतरीन और सुंदर पत्ते हैं। जब एक बार इसको यूज़ कर लोगे दोस्तों तो बहुत ही हर बार आपको ऐसा लगेगा कि हम इन पत्तियाँ का इस्तेमाल यूज़ करते रहें। तो जैसे कि हम आपको दिखाने जा रहे हैं कि इन पत्तियों को देखिए कि इसमें तीन तरह का पौधा है। पहला पौधा इस तरीके से है, दूसरे प्लांट्स इस तरीके से और तीसरे इस तरीके से। ये तीनों प्लांट देखिए मैंने बीज से उगाई हूँ। आप देख सकते हो कि ये कितने छोटे से गमले में मैंने उगा कर रखी हूँ और ये पौधे बहुत ही घने रूप से तैयार हैं। इसी तरह से आप छोटे-छोटे गमले में सुंदर सुंदर पौधे आप उगा सकते हो। लेकिन इसमें कभी-कभी ऐसा क्या होती है कि हमारे जो पौधे स्वच्छ और सुंदर दिखते हैं उस पर कीड़े का अटैक बहुत ही अधिक मात्रा में आती है। मैंने आपको दिखाती हूँ कि कीड़े किस तरीके से इन पौधे पर ख़राब करती है। तो आप देख सकते हो कि मैंने इस पर छोटे कलियाँ हैं और कलियाँ पर देखिए कि काले काले जैसे किस तरीके से कीड़े यहाँ पर अटैक कर रही है और इस तरीके से बैठी है। ये धीरे धीरे क्या करेगी, सारी पत्तियाँ को खा जाएगी। देखने से छोटा लग रही है लेकिन ये इन सारी पत्तियों को नष्ट कर देती है। तो मैंने यहाँ पर देखिए इन पौधे को ये पत्तियाँ जो है वो उनको मैंने हाथ से ही हटा दे रही हूँ ताकि ये पौधे अच्छी तरह से ग्रोथ करें। तो मैंने आपको दिखाती हूँ कि इन मटिया में कुछ फंगीसाइड जैसी लगी हुई है। तो सबसे पहले मिट्टियाँ को मैं गुड़ाई कर लेती हूँ, क्योंकि जड़ में गुड़ाई करना बहुत ही उचित होती है और बहुत ही अधिक मात्रा में है इनको गुड़ाई करना होता है। अगर हम गुड़ाई नहीं करते हैं तो ये हमारी मिट्टी चिपचिपा जैसी बैठी रहेगी। तो इन मिट्टियों को मैंने आपको इस तरह से गुड़ाई कर दी हूँ, लेकिन अब आपको इसमें डालना क्या होता है दोस्तों, मैंने तो जैसे कि बर्मी कंपोस्ट हो या गोबर की कंडे की खाद हो या आप अपने, तो दोस्तों मैंने आपको बता रही थी कि इस जो मैंने कढ़ी के पत्ते जो लगाई हूँ, आप इस पर डालना क्या होता है, कौन सा चीज़ों का इस्तेमाल करना हो, तो मैं आपको दिखाती हूँ कि ये हमारे हाथों में जो मैंने डिब्बे में रखी हूँ, हर तरह का खाद हमारे पास उपलब्ध होती है, क्योंकि मैंने मार्केट शॉप से सारी की सारी खाद खरीद कर ले आती हूँ और ये खाद जो देख रहे हो, ये हमारे बर्मी कंपोस्ट है। तो इस कंपोस्ट को आपको डालना होगा एक प्लांट्स पर दो चम्मच। तो मैंने इस तरीके से चम्मच का इस्तेमाल कर रही हूँ। पहले मैं बर्मी कंपोस्ट का इस्तेमाल कर दे रही हूँ। मैंने और भी इसमें खाद डालूँगी ताकि ये पौधे और भी घने रूप से और ये बहुत ही सुंदर और अच्छे तरीके से तैयार हो जाए। मैंने यहाँ पर बर्मी कंपोस्ट का इस्तेमाल कर दी हूँ। अब मैंने दूसरे खाद के बारे में मैं बताती हूँ कि आपको डी ए दोस्तों ये चार दाना डी ए खाद है, इसका भी इस्तेमाल करना होता है। मैंने आपको ज़्यादा नहीं डालकर दिखाऊँगी, आपको पाँच से सात दाना ही डालना है इस प्लांट पर। तो मैंने यहाँ पर एक एक दाना कर कर डाल दी हूँ। अब तीसरे खाद मैं आपको बताती हूँ कि तीसरे खाद का किस तरीके से इस्तेमाल करना है। दोस्तों हमारी मिट्टी में बरसात की मंथ जब चलती है तो इस मंथ में हमारे पौधे में क्या होती है कि ढेर सारे कीड़े का अटैक होती है या आप जोगटी जैसे हम लोग बोलते हैं मिट्टियाँ में बहुत ही अधिक मात्रा में होती है, वो लगी रहती है, वो क्या करती है धीरे धीरे मिट्टी का जो उर्वरक शक्ति होती है वो खा जाती है। तो हमारी गमले में क्या होती है पतली पतली जैसा लग जाती है। जैसे कि मैंने आपको दिखाना चाह रही हूँ इस तरीके से यहाँ जोगटी जो चल रही है ये मिट्टियाँ को बर्बाद कर देती है। ये अगर आपकी मिट्टियाँ पर अगर हो जाती है तो ये सारी मिट्टियाँ का जो पौष्टिक आहार रहती है वो ये टान लेती है। तो इसको मारने, इसको जैसे कि हम लोग मार नहीं सकते हैं तो हम आपको इसमें डालना क्या चीज़ दिखाते हैं कि इस मिट्टी के अंदर आपको दबाना है, क्योंकि ये इस तरीके से मैंने खाद तो डाल दिया है तो ये मिट्टी को मैंने हटा दी हूँ। यहाँ पर आप एक इंची तक हटा ले और हटाने के बाद हम दिखाते हैं आपको नीम खल्ली। दोस्तों ये हमारा नीम खल्ली है। नीम खल्ली अगर हम आपकी जड़ पे डाल देती हैं तो ये हमारा पौधे पर बहुत ही बढ़िया काम करती है और ये पौधे को ग्रोथ करने में भी मदद करती है और ये जो भी जोटी है वो मारने की काम में भी ये आ जाती है। तो हम तो नहीं मार सकते हैं, लेकिन कुछ हम खाद को इस्तेमाल कर कर इनको हटाया जा सकता है। तो मैंने यहाँ पर डाल दिया है, सारी खाद को इस्तेमाल कर दिया है। इसी तरह से आप कड़ी के पत्ते को इस्तेमाल कर, पत्ते पर इस्तेमाल कर कर देखो कि आपका पौधा बिल्कुल हरा भरा इस तरीके से घना दिखेगा, क्योंकि इनकी पत्तियाँ देखिए कितने स्वच्छ और सुंदर दिख रहे हैं और ये बहुत ही सुंदर पौधे हैं। तो दोस्तों हमारा जानकारी वीडियो अगर अच्छा लगा आपको तो मेरी वीडियो को कर देना लाइक और चैनल को कर देना सब्सक्राइब। दोस्तों बाय बाय।